पैरों में लिपटी हैं जंजीरें आज तक, पैरों में लिपटी हैं जंजीरें आज तक, दिन आ जाता है Azadi का मगर Azadi नहीं आती। दोस्तों, आज जिस विषय पर मुझे आप सबके सामने बोलने का मौका दिया गया है, दरअसल वो मुझसे एक बहुत बड़ा सवाल किया गया है। सवाल Azadi का, क्या हम आजाद हैं? जब इस सवाल का जवाब लिखने के लिए मैंने अपनी कलम उठाई तो मेरे सामने सबसे पहला वाक्य आया उमर खालिद का। उस इंसान पर सरेआम हमला किया जाता है, वह प्रशासन द्वारा उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, सिर्फ इसीलिए क्योंकि उसकी राष्ट्रवादी परिभाषा बाकी राष्ट्रवादी लोगों से मेल नहीं खाती। मेरे सामने वाक्य आता है सरहद पर खड़े उस जवान का जिसे जो हमारी सुरक्षा के लिए हर वक्त तैयार रहता है, मगर जब उस पर हमला किया जाता है तो वो अपने दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब नहीं दे पाता। क्यों? क्योंकि वो सरकार की कुछ नीतियों से पाबंदित होता है। मेरे सामने वाक्य आता है सड़कों पर बैठे उस किसान का जो अपने घरों में घरों पर है तो उसे अन्नदाता कहा जाता है, लेकिन जब वो सड़कों पर निकलता है तो कभी उसे देशद्रोही तो कभी उसे खालिस्तानी बता दिया जाता है। वो आज आजाद तो है अपनी फसलों को उगाने में, मगर वो आजाद नहीं है अपने फसलों के सही दाम पाने में। क्या Azadi के मायने सबके लिए अलग अलग हैं? क्या Azadi के मायने सबके लिए एक जैसे नहीं? क्या वो जवान आजाद है या वो किसान आजाद है? समान शिक्षा पाने के बाद भी हम अपने विचारों को सरेआम प्रकट करने के लिए आज आजाद क्यों नहीं हैं? कुछ सुनाना चाहूंगी। करोड़ों खर्च कर दिए महज एक मंदिर बनाने में, करोड़ों खर्च कर दिए महज एक मंदिर बनाने में, कर्ज ना चुका पाने पर मैंने आत्महत्या करते किसान को देखा है। और किसे जरूरत थी यहाँ संसद की, किसे जरूरत थी यहाँ संसद की, दवाइयों की कमी से मैंने तड़पता इंसान देखा है। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक व संवैधानिक देश भारत, जो आज दावा करता है कि वो आजाद मुल्क है, सही मायने में वो आज आजाद नहीं है। किसी देश की Azadi और उसका विकास इस बात से तय नहीं होता कि उस देश में इमारतें कितनी बड़ी बड़ी हैं, बल्कि इस बात से तय होता है कि फुटपाथ पर आम लोगों के चलने के लिए रास्ता कितना है। बड़े बड़े कारखानों से किसी देश की Azadi का पता नहीं चलता, बल्कि इस बात से पता चलता है कि उस देश में अशिक्षित वर्ग और बंधुआ मजदूर कितने हैं। कितनों के सिर कलम हुए थे, कितनों ने गोली खाई थी, कितने झूले फांसी के तख्तों पर, कितनों ने जान गवाई थी। वो वक्त बड़ा बेरहम सा था, बेरहम गुलामी छाई थी। खून बहा था पानी सा तब जाकर Azadi पाई थी, खून बहा था पानी सा तब जाकर Azadi पाई थी। मगर क्या वो यही Azadi थी? क्या यही वो आजाद भारत था जिसके लिए हजारों वीरों ने अपनी जान की कुर्बानी दे दी और इसे आजाद कराने के लिए न जाने कितने साल लगा दिए? आज Azadi के सात दशक बाद भी हम सही मायने में आजाद नहीं हैं और मेरे देश को आज भी Azadi चाहिए। Azadi गरीबी से, आज भी देश के छह दशमलव सात प्रतिशत लोग सड़कों पर सोते हैं, वो भूखे रहते हैं और दो वक्त का खाना भी नहीं जुटा पाते। Azadi असमानता से। आज भी समान शिक्षा पाने के बावजूद भी हम रंग भेद, जाति भेद, नस्ल भेद की जड़ों में उलझे हुए हैं। Azadi धर्म से। एक वाक्य सुनाना चाहूंगी कि जब हम गुलाम थे तो हिंदुस्तानी थे, अब जब हम आजाद हो गए तो हिंदू मुसलमान हो गए। आज भी हम धर्म से बाहर निकलकर नहीं सोच पाते। Azadi भ्रष्टाचार से। आज भी कोई सरकार हमारे भारत को भ्रष्टाचार मुक्त भारत नहीं बना पाई। एक जब लड़का घर से भागा भाग जाता है तो उसका इंतजार किया जाता है, मगर जब लड़की घर से भाग जाती है तो उसके श्राद्ध कराए जाते हैं। मैं बता दूं, महिला सुरक्षा के मामले में हम आज भी एक सौ तैंतीसवें नंबर पर आते हैं। बेटियों को शपथ दिलाई जाती है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लड़कियों को आगे बढ़ाने की पहल की जाती है, मगर ऐसा नहीं किया जाता। आज भी हम सही मामले में आजाद नहीं हैं।